प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता दीपक शर्मा ने भाजपा सरकार पर तीखा और बड़ा हमला बोला है। बिलासपुर जिला में पीपीई किट के स्थान पर बरसाती कोट ही सप्लाई कर देने का मामला सामने आने के बाद और टेस्टिंग किट खरीद में केंद्र में करोड़ों रुपए अधिक मूल्य पर खरीदने के आरोपों पर कांग्रेस प्रवक्ता ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। दीपक शर्मा ने कहा कि ये अफसोसजनक है, लेकिन भाजपा सरकार में ऐसा संभव है क्योंकि ये वही भाजपा है जिसने कारगिल युद्ध के दौरान ताबूत घोटाला करके शहीदों को भी नहीं बख्शा था। शर्मा ने कहा कि कोरोना महामारी पर भाजपा सरकार सिर्फ उपदेशक की भूमिका निभा रही है और प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक मात्र जनता को प्रवचन देने तक ही सीमित है।
हिमाचल प्रदेश में कोरोना के इस दौर में जो बिलासपुर ज़िला में पीपीई किट के नाम पर रेन कोट्स देने का मामला आया है, वो निसंदेह अफसोसजनक है और दुर्भाग्यपूर्ण है, शर्मनाक है। भारतीय जनता पार्टी सरकार ये स्पष्ट करे कि इस तरह के घोटाले क्यों हो रहे हैं। वैसे भारतीय जनता पार्टी के राज में ऐसा होना जो है वो संभव है क्योंकि ये वही भारतीय जनता पार्टी है जिसने कारगिल युद्ध के दौरान ताबूत घोटाला जो है वो किया था और शहीदों की चिताओं के ऊपर भी राजनीति की थी। आज चाहे केंद्र की बात लें, केंद्र में भी जो है जो टेस्टिंग किट हैं उनके नाम पर जो है वो करोड़ों का घोटाला नज़र आया है। यही नहीं, जिस ढंग से भारतीय जनता पार्टी का दोहरा चेहरा सामने आ रहा है कि कोरोना के नाम के ऊपर भी राजनीति श्रेय लेने की होड़ जो है वो भारतीय जनता पार्टी में लगी हुई है, इसकी कांग्रेस पार्टी कड़े शब्दों में निंदा करती है। पार्टी भारतीय जनता पार्टी से स्पष्ट तौर पर ये कहना चाहती है कि इस दौर में भी अगर आप राजनीति करेंगे, जनता आपको माफ़ नहीं करेगी। आपने राहुल गांधी जी का मजाक उड़ाया जब उन्होंने कोरोना के बारे में पहले सचेत किया तो मोदी जी जो हैं वो नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम कर रहे थे और इन बातों का मजाक उड़ा रहे थे। हिमाचल प्रदेश में भी जब इस बात को हमारी कांग्रेस पार्टी ने उठाया तो मुख्यमंत्री ने विधानसभा में जो है वो ऑन रिकॉर्ड कहा कि ये खामखा जो हैं वो शोर मचा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हुआ क्या, उसके बाद राहुल गांधी जी ने संसद में पूछा कि आपने जो ये लोगों के 50 लोगों के नाम बताइए जिनके आपने कर्जे जो हैं माफ़ किए हैं या जो विलफुल डिफ़ॉल्टर हैं। आज उस वक्त उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया। आज जब आरटीआई के तहत इसकी सूचना के अधिकार के तहत जानकारी ली गई तो 50 लोगों की लिस्ट में लगभग अठासठ हज़ार करोड़ रुपए का जो है वो माफ़ किया गया है। किन लोगों का? जिन्होंने देश को लूटा है, बड़े बड़े लोगों ने, और भारतीय जनता पार्टी को जिन्होंने सहायता की है। आज ये दोहरा चेहरा भारतीय जनता पार्टी का सामने आया है। हम एक ही बात भारतीय जनता पार्टी से कहना चाहते हैं कि कोरोना के इस दौर में भी आप श्रेय लेना बंद करें और ये जो भ्रष्टाचार फैला है इसको जो है वो कड़ी कार्रवाई करके इसको रोका जाए।